रोज मर्रा क्याप अधापी में कुछ देर बैट कर सोचना समझना भी जरूरी है कि आपके आसपास क्या हो रहा है और जो कुछ हो रहा है उससे हमारी जिंदगी, हमारा परिवार कैसे प्रभावित हो सकता है इसलिए हॉन बजाकर बाकबर करने वाली खबर जरूरी होती है और आज की एक खबर बेहशरना करतूत से जुड़ी है गाजेबाद में एक परिवार में अपनी सुविधा के लिए एक मेट यानिकी घरेलू सहाइका को रखा था लेकिन उसके ऐसी घिनौनी करतूत का भंड़ा फोर हुआ है जिसे जानकर आप न सिर्फ हैरान रह जाएंगे बलकि आपके मन्ने घरेलू सहाइकों के ततीन नफरत भी हो सकती हाला कि पुलिस के माने तो आरोपी महिला का कहना है कि घर के मालिक की डाट फटकार के चलते उसने घिनौनी खरकत की दरसल वो खाना बनाने में यूरन इस्तमाल करती थी ऐसे में जरूरी है कि खुद भी आपसा तरक रहे और दूसरों को भी साफधान करने के लिए हाउन बजाएं हर माता पिता के खायश अपने बच्चों की सही देखभाल करने की होती है लेकिन जब बच्चों के पिता के साथ उनकी मा भी कामकाजी हो तो इसमें कुछ मुश्किले आती है लहाजे इसके चलते अपने चोटी बच्चों की देखभाल के लिए मातापिता घरेलू सहाईकों के मदद लेते हैं खासकर महिला को वो तवज्जों देते हैं ताकि बच्चों को किसी तरह के दिवकत न हो इसके लिए घरेलू सहाईका को एक तैर रकम भी दी जाती है बच्चों को भगवान का रूप माना जाता है तो महिलाओं को ममता की मूरत कई मामलों में ममता की मूरत मानी जाने वाली महिलाओं को लोगों ने रखा तो बच्चों की देखभाल के लिए लेकिन कई ऐसी घटनाई सामने आ चुकी हैं जहां घरीलू सहाईका हैं बच्चों के लिए ममता की मूरत नहीं बलके काल की सूरत जैसी सा बच्वी अब ऐसी घरीलू सहाईका से जोड़ा एक तासा मामला सामने आया है जो न सर्क बेहत हरान करने वाला है वनकी घर के कामकाज के लिए रखी जाने वाली महिलाओं कुलिकर बड़े सवाल खड़े कर दिये हैं इसलिए ऐसे मामली कुलिकर हौन बजाना ज़रूरी है जरसोचे अपनी सहूलियत के लिए आपने घर की कामकाश के लिए किसी महला को रखा है आप उस पर पूरा भरूसा करते हैं लेकिन एक दिन आपको बदा चलता है कि वो महला न सर्फ आपके परिवार का विश्वास तोड रही है बलकि पूरी परिवार के लिए बीमारी का कारण भी बन रही है तो आपका क्या हल होगा डिली के पास खाज़वाद से ऐसा है एक मामला सामने आया है जिसमें एक खाना बनाने वाली महला की बेहत घिरौनी कर दूद का परदा फाशवा है पहले बच्चों के साथ घरेलू साहाइकां की मार पीट करने वाली घटना इस सामने आती रही है लेकिन घाज़वाद में जो घटना सामने आयी है वो आपके होश उड़ा देगी मामला क्रॉसिंग रिपबलिक थाना क्षेद्र का है यहां कि एक सोसाइटी में रियल एस्टेट कारुवारी की पत्नी ने अपने घरेलू साहाइका के खलाफ थाने में एफाईर दच कराई है जिसमें उन्होंने घरेलू साहाइका पर खाना बनाने में यूरेन इस्तवाल करने का रोग लगाया है एफायर के मताबिक उनके घर में काम करने वाली घरेलू साहाइका किचन के बरतन में यूरेन कर उसी से आटा गूत रोटिया मना रही थी इसका एक वीडियो भी सामने आए इनांग 14-10-26 को थाना क्रॉसिंग रिपब्लिक पर आवेदिका द्वारा एक लिखी सूचना दी गई जिसमें उनके फ्लैट में काम कर रही रीना नामक महीला द्वारा आटे में पेशाब मिलाने का प्रकरन सामने आया इस सूचना पर सुसंगर थाराओं में थाना प्रॉसिंग रिपब्लिक पर एक अभ्योग पंजिकरत किया गया ततपर चाथ अभ्यूकता की गरफतारी हे तो पुलिस टीमों का भी वठन किया गया और दिनांग पंदरा दस चौबिस को उपलोग अभ्यूकता को जी एच सेवन सुसाइटी से थाना प्रॉसिंग रिपब्लिक टीम ने गिरफतार कर लिया है एवाम आवर्शिक बैधार ने करवाई प्रचनते दरसल शिकायत करता के घर में ये महिला भीते आट साल से काम कर रही है परिवार को अपनी घरेलू सहाई का पर पूरा भरूसा था लेकिन कुछ महिलों से परिवार के सदसे पेट की गरबड़ी और लिवर की वीमारी से ग्रसित होने लगे शुरू में उन लोगों ने संकरम परिवार को खाने में कुछ गरबड़ी का शक हुआ किचन में मोबाइल का कैमरा ओन कर चुपके से रख दिया गया परिवार के लोगों ने जब वीजियो देखा तो वो सन्न रह गये वीजियो में घरेलू सहाई का किचन के बर्तिन में यूरिन करती नज़राई इसके झाल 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 झाल